Hi and welcome to the High Priestess Tarot. आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा स्वागत है। I hope आप सब खुश हो, हेल्दी हो, अपना ख्याल रख रहे हो। सो, आज मैं वापस आ गई हूँ एक बहुत ही रिक्वेस्टेड रीडिंग के साथ, जो कि है आपके पार्टनर की energy for the next 48 hours. अगले दो दिन के लिए आपके पर्सन की एनर्जीज क्या है, वो क्या सोच रहे हैं, क्या कर सकते हैं। Um, ये स्पेशली उन लोगों के लिए है जो किसी भी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में हो या फिर आपको बस अपने पार्टनर की एनर्जी पता लगाना है। Um, ये पुराने partner, new partner, current partner कोई भी हो सकते हैं, डज नॉट मैटर। एंड इतना याद रखना है कि ये general reading है, सो हर एक मैसेज हर एक इंसान को रेजोनेट करेगा, बिल्कुल भी ऐसी ऐसी कुछ भी ज़रूरी नहीं है। एंड मेरे बारे में जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए होगा वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। सो, शुरू करते हैं। एंड ये general reading है, सो इसमें पाइल्स नहीं होगा। मैं पाइल वाला रीडिंग भी बनाऊंगी बाद में सेम टॉपिक पे, because ये इसलिए है because ये एक शॉर्ट रीडिंग है एंड ये 48 आवर्स के लिए है, फॉर द नेक्स्ट 48 आवर्स। ये timeless होगा, सो आप कभी भी देख रहे हो अगला दो दिन के लिए ये वैलिड रहेगा, ठीक है। Let us सी अगला 48 आवर्स आपके पर्सन की feelings, energies, action, communication, whatever क्या हो सकता है। I make the table. So ये है उनकी करंट एनर्जी, ये है उनके थॉट्स, ये है ब्लॉकेजेस, ये है पास्ट एनर्जी। ओके वेट, ये है लॉन्ग टर्म पास्ट। Um, ये हम लोग लास्ट में देखेंगे। ये है आपका ultimate answer to your question, that is conclusion. ये है उनके फियर्स, ये है उनका सराउंडिंग, ये है वो क्या चाह रहे हैं इस वक्त आपसे। एंड एक्स्ट्रा मैसेज के तौर पे एक extra card will take. Okay, hmm so let us start, let us see, देखते हैं। और अगर ज़रूरत हुआ will take some extra guidance messages एकदम लास्ट में रीडिंग का, ठीक है। Okay, so let us see. First देखते हैं उनका करंट एनर्जी इस वक्त क्या है, currentfeelings. Wow, we have the Two of Cups <laughs> energy, guys. So this is the Two of Cups energy. I feel उनका जो currentfeelings है, current energy है, that is of course of love. ये पर्सन आपसे कुछ शेयर करना चाहते हैं या ये पर्सन काइंड ऑफ आपको कुछ देना चाहते हैं। I feel that uh, इस ये पर्सन कुछ प्लान कर रहे हैं। Um, कुछ लोगों के लिए ये सरप्राइज़ है या कुछ लोगों के लिए ये आपको कुछ कहना या देना चाहते हैं। कहने से मेरा मतलब हमेशा कुछ ज़रूरी नहीं है कि रोमांटिक या प्रपोजल हो, हो सकता है प्रपोजल हो, हो सकता है ये क्या कि ये आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहे।
इनके लाइफ में कुछ हुआ है, इन्होंने कुछ अचीव किया है या कुछ इंफॉर्मेशन, कुछ न्यूज़ जो ये आपसे शेयर करना चाहते हैं। I feel ऐसा कुछ है जो ये आपको कन्वे या आपको आपके साथ एक्सचेंज करना चाहते हैं। बहुत लोगों के लिए ये प्रपोजल हो सकता है। कुछ लोग ये आप, आप मे बी आप अपने क्रश के लिए देख रहे हो। I feel आपके क्रश काइंड ऑफ आपके बारे में फील करते हैं या इनका फीलिंग्स लाइक ये पर्सन आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं फ़िलहाल, अगर ये आपके पुराने new person whoever this is. And, uh, yeah this is pretty nice. Like I feel ये पर्सन आपके बारे में सोचने लगे हैं, चाहे ये आपके पास्ट पर्सन हो, करंट पर्सन हो, ये पर्सन काइंड ऑफ आपके बारे में सोचने लगे हैं। ये पर्सन काइंड ऑफ आपको कुछ देना चाहते हैं या आपसे कुछ लेना चाह सक हो सकता है, लेना चाहते हो, कुछ पूछना चाहते हो या आपको कुछ बताना चाहते हो, ठीक है। Let us see the blockages. Ooh, the eight of swords energy. Maybe यहाँ पे कुछ लोगों के लिए ये कनेक्शन एक लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन है या फिर ये आपसे बहुत टाइम से मिले नहीं है, बात नहीं हुआ है, आप लोग काइंड ऑफ दूर हो एक दूसरे से एंड ये person kind of trapped feel कर सकते हैं। For some of you maybe उनका जो सिचुएशन है वो ट्रैप्ड है, मे बी उनका फैमिली, मे बी वो मैरिड है, मे बी बच्चे, मे बी करियर या फिर लॉन्ग डिस्टेंस जो इनको काइंड ऑफ ट्रैप्ड फील करा रहा है, काइंड ऑफ फील करवा रहा है कि ये पर्सन मजबूर है, ये कुछ कर नहीं सकते, ये मूव नहीं कर पा रहे हैं, ये काइंड ऑफ जो करना चाहते हैं, जो बोलना चाहते हैं, ये वो ठंडे दिमाग से आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं। Because I feel that इनको फील होता है कि काइंड ऑफ ये बंधे हुए हैं, काइंड ऑफ बहुत सारे ब्लॉकेजेस हैं आपके रास्ते में, जो बहुत लोगों के लिए I see there is a distance, या तो एक फिजिकल डिस्टेंस है कि बहुत लाइक लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, या तो आप दोनों ने बहुत टाइम से एक दूसरे से बात नहीं किया है, एक दूसरे को मिले नहीं हो, जिस वजह से आप दोनों में जो डिस्टेंस है वो बढ़ गया है। Let's see the past energy. Okay, we have the Four of Pentacles energy as your past energy. I feel here that, um, past में चीज़ें बहुत ही स्टेबल था, पास्ट में कोई एक है यहाँ पे जो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव था, वो या तो आप हो या तो आपके पर्सन है। सो समबडी जो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव थे, या फिर मे बी ये कनेक्शन, uh, सेपरेशन हुआ है पॉजिटिवनेस के लिए, बिकॉज कोई यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैप्ड फील कर रहा था because of somebody else's possessiveness. Okay, because I feel here, because यहाँ पे एट ऑफ, uh, सोर्ड्स भी है, so I feel here that यहाँ पे हो सकता है कि somebody was feeling very very trapped because दूसरा पर्सन बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग था, बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग था, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव था। बट ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हर एक इंसान के सिचुएशन में हो, बट कुछ लोगों के लिए ऐसा डेफिनेटली है। ओके, लेट्स सी उनके थॉट्स क्या है फिलहाल।
Okay, the witch energy. I see ये पर्सन डेफिनेटली कुछ, अब उनके दिमाग में कुछ आइडिया या प्लानिंग चल रहा है। ये पर्सन डेफिनेटली कुछ प्लान कर रहे हैं, कुछ आइडियाज़ हैं इनके मन में जो ये करना चाहते हैं रियल लाइफ में। Um, मे बी ये पर्सन स्पिरिचुअल है या मैनिफेस्टेशंस करते हैं, या फिर ये पर्सन काइंड ऑफ आपको स्टॉक कर रहे हैं, या, um, ये काइंड ऑफ आपका like this person wants to catch your eye, like ये पर्सन ऐसी चीज़ें कर रहे हैं। अगर ये पर्सन आपके सामने है, अगर ठीक है, आई फील ये अच्छा ड्रेस कर रहे हैं या अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, ये काइंड ऑफ ज़बरदस्ती आपके सामने आने की कोशिश कर रहे हैं। अगर ये आपके लाइक सोशल मीडिया में है, मे बी ये आपके पिक्चर्स लाइक कर रहे हैं, स्टेटसेस वगैरह सीन कर रहे हैं, बट बात नहीं कर रहे हैं। जिन लोगों लाइक कुछ लोगों के लिए ऐसा है यहाँ पे आई फील। सो ये पर्सन काइंड ऑफ आपके, अ, सामने रहने की कोशिश कर रहे हैं, या ये पर्सन काइंड ऑफ चाह रहे हैं कि आप इस पर्सन के बारे में सोचें, बट ये पर्सन सामने से कुछ नहीं, लाइक डायरेक्टली कुछ नहीं करना चाहते, डायरेक्टली बात नहीं करना चाहते, डायरेक्टली सामने नहीं आना चाहते। जो भी करना चाहते हैं इनडायरेक्टली, कि आप इनके बारे में सोचें, आप इनको नोटिस करें, आप इनका तारीफ करें, आप इन्हें मिस करें। That is the energy I am feeling. Okay, let us see the normal past. Okay, the six of cups. कुछ लोगों के लिए डेफिनेटली ये एक बहुत ही लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप था। मे बी, um, ये आपके पास्ट हस्बैंड या वाइफ है, या फिर may be this is like, um, ये आपके चाइल्डहुड फ्रेंड है, या आई फील दैट पास्ट में आप दोनों का काफ़ी ज़्यादा बनता था, आप दोनों का काफ़ी ज़्यादा एक ब्यूटीफुल स्टेबल कनेक्शन था, right? Let's see the fears now. Okay, I feel there is some kind of a fear कि, uh, of somebody else, like कोई और ब्लॉकेज है आप दोनों के बीच में। या तो ये थर्ड पार्टी है कुछ लोगों के लिए, या तो इनकी फैमिली है, या तो कोई कलीग, फ्रेंड, काम, डिस्टेंस, व्हाटएवर। बट इस पर्सन को डर है किसी और से। इट्स नॉट लाइक कि, um, ये लाइक कम्युनिकेशन से डर रहे हैं या ये कमिटमेंट से डर, ऐसा नहीं है। ये पर्सन डर रहे हैं कहीं कोई और इंसान से। कोई और इंसान है जो मे बी आपको पता है, मे बी आपको पता नहीं है, बट यहाँ पे आप दोनों के बीच में कोई और इंसान है जिसके, अम, एक्शन से ये पर्सन डरते हैं। ये उनके घर में कोई हो सकता है, ये उनके, अम, काम के जगह पे कोई हो सकता है, ये कोई थर्ड पर्सन हो सकता है, ये उनके बच्चे हो सकते हैं, एनीबडी, एनीबडी। बट ये पर्सन काइंड ऑफ किसी इंसान से डरते हैं। मे बी आपको, आप जानते हो इस इंसान को, मे बी नहीं जानते, आई डोंट नो। हर किसी का सिचुएशन, uh, ऑब्वियसली डिफरेंट होता है। लेट अस सी उनका सराउंडिंग क्या है। We have the eight of wands.
आई सी दैट उनके लाइफ में अभी सब कुछ काइंड ऑफ बिजी है, अभी सब कुछ काइंड ऑफ बहुत ज़्यादा, uh, पैनिक मोड में है, या फिर उनको लाइक उनका दिन बहुत बिजी तरीके से कट रहा है, या तो उनके आसपास बहुत सारे लोग हैं जो उनको कंटिन्यूअसली, um, प्रेशर दे रहे हैं या कंटिन्यूअसली उनसे काम करवा रहे हैं, uh, या बेसिकली उनका दिन काइंड ऑफ काम करने में बीत रहा है, काम काज में बीत रहा है, बिजी तरीके से बीत रहा है, या तो वो डेफिनेटली लॉन्ग डिस्टेंस में है आपसे, या इस पर्सन को ट्रैवलिंग पसंद है, ऐसा भी हो सकता है कि इस वक्त वो ट्रैवल कर रहे हैं, वो कहीं और है या वो कहीं और रहते हैं। सो आई सी दैट ये पर्सन अपनी लाइफ में बिजी है, अपने आसपास के लोगों के साथ ये पर्सन बिजी है, या इनका जो भी काम काज है उसको लेके ये पर्सन बहुत ज़्यादा बिजी है। ओके, क्या चाहते हैं ये? Definitely communication. With the page of, uh, pentacles, I see that इस पर्सन से कम्युनिकेशन आपको मिल सकता है, बिकॉज ये पर्सन बहुत दिल से जो चाह रहे हैं फिलहाल वो है आपसे कम्युनिकेट करना, जो आपका करंट एनर्जी में भी आया था टू ऑफ कप्स, कि ये पर्सन आपसे कुछ कहना चाहते हैं, ये पर्सन कुछ इन्फॉर्मेशन है जो ये आपसे शेयर करना चाहते हैं, बट कब, कैसे, क्यों करना है, this person does not know. इस पर्सन के पास अभी भी सारा आंसर नहीं है, कुछ सारे मजबूरी है इस पर्सन के लाइफ में जो मे बी आपको पता है, मे बी नहीं, but that is the only reason ये पर्सन रुके हुए हैं या डरे हुए हैं। Extra message is the green man. So I see here that some changes are coming. कुछ चेंजेस होगा आप दोनों के बीच में, चाहे वो कम्युनिकेशन हो, चाहे वो मिलना हो, चाहे वो, um, कुछ भी, यू नो, कोई इन्फॉर्मेशन आपको कुछ पता चले, ये पर्सन को कुछ पता चले आपके बारे में, whatever that is, but I see एक कल्मिनेटिंग इवेंट, एक क्लाइमैक्स जिसे कहते हैं। I am feeling a climax is going to happen. So ये जो स्टोरी है आप दोनों का डेफिनेटली एंड नहीं हुआ है, आ, एक क्लाइमैक्स है जो बाकी है या फिर स्टोरी ही बाकी है। सो, अभी कुछ, कुछ है जो बाकी है for you guys, okay. So कुछ लोगों के लिए एंडिंग अभी पूरा हुआ नहीं है, बाकियों के लिए ये एंडिंग है ही नहीं। सो, जैसे आपको रेजोनेट करे आपके लिए वैसे ही है messages. Let us see what is the ultimate situation is the Knight of Wands and the, um, Strength reversed. I see here that action is the ultimate thing. Action, like कोई यहाँ पे एक्शन ले रहा है या ले रही है आप या आपके person, because somebody here is impatient. कोई यहाँ पे इम्पेशेंट है, कोई यहाँ पे बेसब्र हो रहा है, किसी से और रुका नहीं जा रहा है। ये जो भी इंफॉर्मेशन है, ये जो भी कहना है, किसी को यहाँ पे कुछ, कुछ तो कहना है, यू नो, कुछ तो यहाँ पे है जो आप दोनों के बीच में अटका हुआ है।
You know आप दोनों काइंड ऑफ, um, इम्पेशेंट हो रहे हो बात करने के लिए, इम्पेशेंट हो रहे हो या तो मिलने के लिए। बहुत सारे लोगों के लिए ये मे बी आपका न्यू लव है, because I see that energy, energy यहाँ पे बहुत ही इमेच्योर, बहुत ही ज़्यादा यू नो एक चुलबुली काइंड ऑफ एन एनर्जी है कि एक्साइटमेंट है इस एनर्जी में। लाइक, uh, जैसे फर्स्ट लव या न्यू लव जब होता है तो होता है जैसे, that is the feeling. But हो सकता है ये ओल्ड लव हो, हो सकता है ये आपके बहुत पुराने पर्सन है, does not matter, but the energy जो यहाँ पे बहुत ही चुलबुली काइंड ऑफ एन एनर्जी है। सो ये पर्सन बेसब्र है, ये पर्सन और पेशेंस नहीं रख पा रहे हैं। सो आप डेफिनेटली एक्शन एक्सपेक्ट कर सकते हो इस पर्सन से जल्द से जल्द, um, या फिर मे बी आप एक्शन लोगे जल्द से जल्द, आपने कुछ प्लान वगैरह किया है, whatever that is. So that is what I see for you and let us see आपके लिए कुछ अगर, um, message, you know, extra message या एक्स्ट्रा गाइडेंस कार्ड कुछ भी हम लोगों को मिले, what can that be spirit? क्या जानना ज़रूरी है? What is this extra guidance message जो हम लोगों को मिल सकता है for the collective? Awareness, okay. Number one, awareness आपका एक्स्ट्रा गाइडेंस कार्ड या यूनिवर्स कार्ड है। सो आई फील दैट आपके लिए जो जानना ज़रूरी है इज दैट आपका इंट्यूशन आपसे जो कह रहा है वो बिल्कुल सही है। आपका इंट्यूशन जो लाइक देयर इज समथिंग जो आपकी इंट्यूशन को पता है, देयर इज समथिंग जो आप ड्रीम्स देख रहे हो, देयर इज समथिंग, कुछ मैसेज है यहाँ पे जो आपको पता है बट आप मे बी ये रीडिंग देख रहे हो कंफर्मेशन के लिए। ऑल्सो आई फील दैट बहुत सारे लोगों का प्रेयर या मैनिफेस्टेशन पूरा होने वाला है इस पर्सन के बारे में, या फिर, um, आई सी दैट कुछ मैसेजेस आपके ड्रीम्स के थ्रू आपको मिल सकता है यूनिवर्स से। सो आपके ड्रीम्स पे आपको ध्यान देना है आने वाले कुछ दिनों के लिए। एंड आई सी दैट, um, एक climax is coming for you definitely. आपके एक्स्ट्रा मैसेज में था, यहाँ पे है एक एक्स्ट्रा, लाइक <laughs> नॉट एक्स्ट्रा, एक क्लाइमैक्स आप लोगों के लिए आने वाला है बहुत जल्दी, जहाँ पे पूरा पिक्चर आपको दिखेगा, पूरा पिक्चर आपको समझ में आएगा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। मे बी वो एंडिंग है कुछ लोगों के लिए अगर आपका वैसा सिचुएशन है, या फिर कुछ लोगों के लिए वो डेफिनेटली न्यू बिगिनिंग है। So that is what I see for you. And जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि ये एक general reading है, सो जितना रेजोनेट करे उतना ही लेना, बाकी का मैसेजेस यहीं पे छोड़ के जाना बाकी लोगों के लिए। Thank you so much for watching. खुश रहो, stay safe, stay blessed. Thank you so much. God bless you and goodbye.